आम आदमी के लिए बीमारियों के बारे में, किसी भी प्रोसीजर के रिस्क के बारे में या क्या होगा उसके बारे में डिस्कशन करते समय आम आदमी के लिए परसेंटेज में जब हम बात करते हैं तो उसका क्या मतलब होता है? रोगियों के लिए क्या चांस है यह पूछते हैं, कैसा चांस है यह पूछते हैं और वो परसेंटेज में सुनना चाहते हैं। मेरी समझ से परसेंटेज ज़्यादातर लोग नहीं समझ पाते हैं और धोखे में आ जाते हैं। बेसिकली परसेंटेज में बात करना ही एक बहुत बड़ा धोखा है, लेकिन यह हमेशा से तरीका रहा है, इसलिए लोग करते हैं और करते भी रहेंगे, लेकिन उसको समझना ज़रूरी है। परसेंटेज किस तरह से चीज़ों को आपके सामने गलत तरीके से उसका गलत हिस्सा, गलत मतलब आपको पेश करता है। तो समझने की बात है कि ये परसेंटेज जो है वो क्या है, आप थोड़ा सा मैं आ, उसके बैकग्राउंड के बारे में बतलाता हूँ कि परसेंटेज क्या है। सौ में से परसेंट, सौ में से कितना ना, तो ये जो सौ में से कितना, ये क्या है, ये सांख्यिकी का, स्टैटिस्टिक्स का एक हिस्सा है, मैथमेटिक्स का एक तरीका है, कैलकुलेशन करने का एक तरीका है। और स्टैटिस्टिक्स के बारे में, सांख्यिकी के बारे में कहते हैं कि दुनिया में झूठ के कई प्रकार हैं। जैसे एक सफ़ेद झूठ है जो वाइट लाई बोलते हैं अंग्रेजी में, तो अब जब एक सफ़ेद झूठ हुआ तो एक काला झूठ भी होगा। और जो तीसरे प्रकार का झूठ है उसको स्टैटिस्टिक्स कहते हैं। तो यह भी एक प्रकार का झूठ है, ये आपको धोखे में डालता है, ये आपको मिसकंसेप्शन देता है। एक बहुत ही पुरानी हमारे यहाँ कहानी है कि एक सांख्यिकी के एक्सपर्ट थे, उनको नदी पार करना था, तो उन्होंने एवरेज निकाला नदी की गहराई का, जो कि उसके कमर तक ही आया, और ऐसा कैलकुलेट करने के बाद वो नदी में घुस गए और डूबकर निकल लिए दुनिया से। तो सांख्यिकी के भरोसे आप रहेंगे तो डूबने वाले हैं। सांख्यिकी जो है वह रिसर्च के लिए, किताब लिखने के लिए सही है। किसी एक इंसान के लिए सांख्यिकी को, परसेंटेज को, एवरेज को समझना और उसको अपने जीवन में इम्प्लीमेंट करना आसान नहीं है। तो आपको समझना होगा कि परसेंटेज जो आपको बतलाया जा रहा है उसका आपके जीवन में क्या यूज है। परसेंटेज क्या होता है? सौ में कितना। डॉक्टर भी बतलाते हैं अक्सर एक परसेंट दो परसेंट से लेकर के नाइन्टी नाइन परसेंट तक। लेकिन बात यह है, समझने की बात यह है कि परसेंटेज क्या होता है, सौ में कितना। तो सौ पेशेंट में इतने रोग रोगियों के साथ अच्छा या बुरा जो भी बतलाया जा रहा है वो होने का चांस है। तो सौ पेशेंट किसके पास है? उस डॉक्टर के पास है, या उस किताब में हो सकता है, जर्नल में हो सकता है जो डॉक्टर साहब पढ़े हैं। लेकिन आपके पास, रोगी और उसके रिश्तेदार के पास तो एक ही पेशेंट है, और भगवान न करे किसी और को हो, तो आपके लिए उस परसेंटेज का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि यह वाला पेशेंट, आपका पेशेंट, आप उस परसेंटेज में से किस तरफ हैं, अच्छे वाले में या बुरे वाले में, होने वाले में या न होने वाले में, यह आज कोई नहीं बतला सकता है। वो जब नतीजा निकल आएगा तभी पता चलेगा। तो आज के लिए जो जानने और समझने की बात होती है वो होती है डिटेल, वो होती है कि किस किस बात से खतरा है, और एक समरी कि खतरा बहुत ज़्यादा है या ज़्यादा नहीं है या नॉर्मल खतरा है। जैसे यदि कोई नॉर्मल प्लांट सर्जरी करते हैं तो उसमें रिस्क उतना ही होता है जितना घर से बाहर निकल कर कहीं भी एक छोटी मोटी यात्रा करके आने में है। तो परसेंटेज के टर्म में बीमारी के बारे में जानना एक मिसकंसेप्शन है। ऐसे मैं एक बात बतला दूं, अर्थशास्त्र में एक फ्रेज है, कहावत है कि यदि कुछ बुरा हो सकता है तो मान कर चलो कि वो जरूर होगा, और उस तरह से काम करो कि वो हो चुका है। हो चुका है मान करके काम करोगे तभी वो नहीं होगा, वरना जरूर होगा। तो इसलिए अर्थशास्त्र जहाँ पर सबसे ज़्यादा सांख्यिकी का यूज होता है, जब उसको इम्प्लीमेंट करने की बात होती है तो वो सांख्यिकी के भरोसे नहीं रहते हैं, वो अपने एक्टिविटीज़ के भरोसे रहते हैं, अपने एक्शन को वो परसेंटेज के ये से नहीं कैलकुलेट करते हैं। अब देखिए, एक बीमारी के लिए मैं बतलाता हूँ कि जब आपको कोई डॉक्टर बतला रहे होते हैं कि किसी भी चीज़ का कितना परसेंट चांस है, तो वो डॉक्टर साहब के लिए सही होता है। उन्होंने पढ़ी होगी, उन्होंने, उनके पास सौ से ज़्यादा पेशेंट होंगे, लेकिन आपके पास एक ही पेशेंट है, वो आपको परसेंटेज चांस कितना भी कम बतलाएं, point zero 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 one percent भी बतलाते हैं, और यदि हो जाता है तो डॉक्टर का कोई दोष नहीं है, उन्होंने आपको बतला रखा है कि ये हो सकता है, और आपके लिए वो हंड्रेड परसेंट हो जाता है।
तो डॉक्टर साहब का तो काम चल गया आपको परसेंटेज बतलाने से, लेकिन आपका काम उससे नहीं चलेगा। आपको यह समझना है कि ये पॉसिबिलिटी है और आपको उसके लिए तैयार होकर के उसके हिसाब से काम करना है, जैसे अर्थशास्त्र में लोग बतलाते हैं। तो परसेंटेज जो है वो सिर्फ आइडिया के लिए है और आपको यह सोचकर काम करना होगा कि ये संभव है। जैसे यदि हवाई जहाज़ इस दुनिया में लाखों हवाई जहाज़ टेक ऑफ करने के बाद कोई एक हवाई जहाज़ जब भी एक्सीडेंट होता है तो पूरा का पूरा ही गायब हो जाता है, या बस या ट्रेन का एक्सीडेंट हो तो चाहे जितने भी लोग उसमें ज़िंदा बचते हों और जितने भी लोगों का बुरा होता हो, लेकिन जब हम प्लेन में बैठते हैं या बस या ट्रेन में बैठते हैं तो दिमाग के एक कोने में ये बात ज़रूर रहती है कि इसका एक्सीडेंट भी हो सकता है। नहीं हो इसके लिए भगवान से मनाते हैं। जब तक गाड़ी में से निकल ना जाएं तब तक भगवान का ही नाम जपते रहते हैं। ऐसे ज़िंदगी में जो कुछ भी अच्छा या बुरा वो सब भगवान की मर्ज़ी से होता है और हम सभी को एक न एक दिन इस दुनिया से जाना है। लेकिन ये वीडियो इसलिए बनाना पड़ता है क्योंकि कुछ लोग इन बातों का गलत मतलब समझते हैं और आपसी रिश्ते में कड़वाहट आती है।